हेलो मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, होलिका दहन का पावन पर्व आ चुका है और होलिका दहन के समय अगर तुला राशि के जातक इन तीन उपायों को करते हैं, ये तीन उपाय आपके जीवन में खुशियां लाने वाला है। भगवान भी आपको खुशियां देने वाले हैं और इन तीन उपायों के जरिए अगर आपके घर में, परिवार में, तुला राशि के जातकों के जीवन में किसी भी प्रकार की समस्याएं हैं और अगर आप जादू टोना से मुक्ति पाना चाहते हैं, व्यापार में मुनाफा पाना चाहते हैं, घर के कलेश को दूर करना चाहते हैं और आपके घर में अगर किसी का वास हो चुका है, वैसे में उन सारे के सारे जादू टोनों को दूर करना चाहते हैं, सेहत में सुधार पाना चाहते हैं, फालतू के खर्चों को कम करना चाहते हैं, तो ऐसे में होलिका दहन के समय तीन उपायों को करने से आपके जीवन के हर प्रकार की समस्याएं दूर हो जाएंगी। मित्रों, आप लोगों के जीवन में खुशियां आएंगी, व्यापार के क्षेत्र में बढ़ोतरी की प्राप्ति होंगी और खुशियों के स्तर में बढ़ोतरी होंगे। मित्रों, इन तीन उपायों को करने से जीवन में सादगी का अनुभव होगा। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे यदि आपके घर में पति और पत्नी के बीच आए दिन कोई न कोई गृह क्लेश होता रहता है, कोई न कोई परिवर्तन होते रहते हैं, घर में शांति नहीं रहती है और घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता रहता है, तो ऐसे में आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जब भी होलिका दहन हो, आप होली की अग्नि में आटा और जौ चढ़ाएं, जिससे कि गृह क्लेश शांत हो जाएगा, आपके घर में सुख और शांति पुनः स्थापित हो जाएंगी। मित्रों, आपके घर के सभी प्रकार के रोग दोष, क्लेश और सभी प्रकार के कष्टों से आपको मुक्ति भी प्राप्त होंगी। मित्रों, वहीं अगर आप अपने व्यापार में मुनाफा पाना चाहते हैं, मित्रों यदि आपके व्यापार में लगातार गिरावट चली आ रही है और व्यापार नहीं चल रहा है और कई प्रकार के व्यापार व्यवसाय में बाधाएं आ रही हैं या फिर कष्टों का सामना अगर आपको करना पड़ रहा है, वैसे में होली के दिन पीले कपड़े में काली हल्दी, ग्यारह गोमती चक्र और एक सिक्का चांदी का काले कपड़े में होली की अग्नि की ग्यारह परिक्रमा करके 108 बार मंत्रों को जाप करते हुए आप उस अग्नि में प्रभावित कर दें। ऐसे में आपके व्यापार में वृद्धि होने लगेंगे, आपके जीवन की समस्याएं दूर होने लगेंगे, व्यापार व्यवसाय आपका उन्नति करेगा और मित्रों आप लोगों के जीवन में बहुत बड़े खुशखबरी भी प्राप्त होंगे, रुके हुए धन भी आपको मिलेंगे और आपके जीवन में सादगी का अनुभव भी होने वाला है। मित्रों, यदि आपको सेहत में कई प्रकार के दुख तकलीफों का सामना करना पड़ता है, आपकी सेहत अगर किसी कारण से अच्छी नहीं रहती है, आपको बार बार बीमार पड़ते हैं और रोग मुक्ति से आप नहीं हो पा रहे हैं, वैसे में होलिका दहन के बाद बची हुई राख में थोड़ी सी राख को आप घर पर ले आएँ और उस भभूति को तकिए के नीचे रख दें। रोगी वस्तु आपका स्वस्थ हो जाएगा मित्रों, और आप लोगों के जीवन के पुरानी से पुरानी बीमारी भी सही हो जाएंगे, आपके जीवन में खुशियां आएंगे और आपका कष्टों का निवारण भी अवश्य होंगे। मित्रों, अगर आप पैसे कमाते हैं, धन दौलत में अगर आप बढ़ोतरी चाहते हैं और फालतू के खर्चों को कम करना चाहते हैं, यदि आपके घर में बचत नहीं हो पा रहा, बेवजह के पैसे खर्च हो रहे हैं, वैसे में आप अपने पैसों को बचत करने के लिए होलिका दिन के दूसरे दिन बची हुई राख को एक लाल कपड़े में बांधकर आप यह कपड़े को अपने पर्स में रख लें। ऐसा करने से आपके फालतू के खर्चे कम होंगे, आपके रुपए पैसे में बढ़ोतरी होंगे, आपके जीवन में सुख समृद्धि धन आएगा और आपके कष्टों का निवारण होंगे। आपके जीवन के सारे के सारे परेशानियों से आपको छुटकारा भी प्राप्त होने वाला है। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि अगर आपके बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, बच्चे शैतानी करते हैं, बच्चे बहुत ही ज़्यादा उत्पात करते हैं, बच्चे का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, वैसे में मेहनत करने के बाद भी आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, वैसे में उस बच्चे के हाथ से नारियल, पान, सुपारी का दान होलिका के स्थान पर करवाएं और होलिका में आप उसे डाल दें। बच्चे का मन पढ़ाई में लगेगा और अपेक्षित परिणामों की प्राप्ति होंगे। कम मेहनत में भी आपको ज़्यादा सफलता की प्राप्ति होंगे और मित्रों, आप लोगों के जीवन में सादगी का अनुभव होंगे। आपके जीवन के हर प्रकार की परेशानियां, आपके जीवन के हर प्रकार की समस्याएं और दुख तकलीफों से आपको छुटकारा मिलेंगे। कार्य क्षेत्र में बहुत बड़ी खुशखबरी भी आपको मिलेंगी। आप होलिका दहन के दिन इन उपायों को जीवन में जरूर अपनाएं, तभी आप सफल हो सकोगे और कष्टों से, रोग से, दोष से और जीवन के हर प्रकार की परेशानी से छुटकारा भी प्राप्त होंगे। मित्रों, अगर आप वास्तु दोष से मुक्ति पाना चाहते हैं, अगर आपके घर में वास्तु दोष हो रहा है या फिर आपको वास्तु दोष से मुक्ति पाना है, वैसे में मित्रों आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप वास्तु दोष से मुक्ति पाने के लिए सर्वप्रथम आप होलिका के दिन अगले सुबह उठकर स्नान होकर स्वच्छ हो जाएं और अपने इष्ट देवता को गुलाल अर्पित करें और अपने इष्ट देवता का निवास स्थान पर आप ईशान कोण में रखकर पूजन करें। यह उपाय करने से आपके ग्रह दोष, वास्तु दोष समाप्त हो जाएंगे। आपके घर में सुख शांति, सुविधाएं और धन की वर्षा होंगे और आपके जीवन के हर प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा भी प्राप्त होंगे। मित्रों, वहीं अगर आप व्यापार में वृद्धि पाना चाहते हैं, अगर आप व्यापार में वृद्धि करना चाहते हैं और अगर आपके व्यापार में वृद्धि नहीं हो पा रही है, वैसे में होली के पहले पड़ने वाले शनिवार को एक पेड़ ढूंढ लें जहां पर चमगादड़ का निवास होता हो। आप उस पेड़ की डाली को सूर्योदय से पहले ही तोड़कर अपने घर में ले आएं और रात में पूजन के समय आप उस पत्ते के टहनी को आप जरूर तोड़कर अपनी गद्दे तिजोरी के नीचे रख दें। ऐसा करने से आपके व्यवसाय में वृद्धि होंगे, धन में वृद्धि होंगे, अपार धन दौलत की प्राप्ति भी होंगे। मित्रों, इन उपायों को करके आपके जीवन में खुशखबरी आएंगी तथा आपको जीवन में बहुत बड़े खुशखबरी की प्राप्ति होंगे। आप लड़ाई झगड़ों से दूर रहेंगे, जादू टोना से दूर रहेंगे और आप अच्छे परिणामों को प्राप्त भी करने वाले हैं। मित्रों, आपकी समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और पति और पत्नी के बीच हो रहे गृह क्लेश भी अवश्य दूर होंगे। आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा भी दूर होंगे और खुशियों का आगमन होंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदु।